नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजेश, आप सब देख रहे हैं RDH sir YouTube channel. आप सबका इस चैनल पर सबसे पहले स्वागत है। दोस्तों आज 7 जून 2022 को कोण होणार करोड़पति अर्थात KBC Marathi का जो ऑफलाइन क्विज है, जो डेली 24x7 quiz है, उसके उत्तर हम देखने वाले हैं। तो Sony Liv एप्लीकेशन पर अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो Sony Liv application Play Store से डाउनलोड या अपडेट करके इंस्टॉल करके आप जो है ये गेम खेल सकते हैं। Sony Liv पर आपको पहले तो लॉगिन करना होगा और उसके बाद में इस प्ले अलोंग कोण होणार करोड़पति के प्ले अलोंग के लिए अपनी प्रोफाइल बनानी होगी। उसकी प्रक्रिया हम कल एक वीडियो बना चुके हैं, उस वीडियो में पूरी समझाई हुई है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसकी लिंक है, तो आप उसे देखकर जरूर कीजिएगा। और दोस्तों ऑफलाइन क्विज खेलने के लिए आप जब ये स्क्रीन ओपन करते हैं, आपको बस इस स्क्रीन पर पहुंचने के लिए सर्च बॉक्स में कोण होणार करोड़पति सर्च करना होगा और उसके बाद आपको कोण होणार करोड़पति वाले दो बैनर आएंगे। एक उसमें से सेकंड बैनर जो प्ले नाउ लिखा हुआ जो बैनर है उस पर आपको क्लिक करना है, न्यू शो लिखे हुए बैनर पे क्लिक नहीं करना है। और प्ले अलोंग पे जब क्लिक करते हैं तो रात 9 बजे हम गेम खेल सकते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा है, परंतु हम रात के 9 बजे का नहीं बल्कि दोपहर की 24x7 quiz खेलने वाले हैं, तो इस पर क्लिक कर दिया मैंने। अब तो दोस्तों अभी प्रश्न आना तो चाहिए, प्रश्न आया हुआ आ नहीं रहा, दिखा नहीं रहा, बैक लेता हूँ, फिर से एक बार ट्राई करते हैं। ये क्या इशू है पता नहीं, प्रश्न दिखना तो चाहिए, प्रश्न दिखा नहीं रहा है। अभी प्रश्न दिखा या दोस्तों, पहला प्रश्न है, हिमालयातील सर्वोच्च शिखर कोणते आहे? मतलब हिमालय में सर्व सबसे बड़ा शिखर या कौन सा है, पर्वत कौन सा है? इसके हमें ऑप्शन है धवलगिरी, कंचनजंगा, एवरेस्ट और अन्नपूर्णा। इसका सही उत्तर है एवरेस्ट, जो माउंट एवरेस्ट है वही हिमालयन रेंज में सबसे बड़ा, सबसे बड़ी चोटी आपको पता ही है माउंट एवरेस्ट। दरअसल मेरी इंग्लिश लैंग्वेज सिलेक्ट थी, अगर आपको इंग्लिश लैंग्वेज सिलेक्ट करने के बाद ऑप्शन नहीं खुलते मान लो, तो मराठी लैंग्वेज सिलेक्ट कीजिएगा। दूसरा प्रश्न है, स्वातंत्र्य भारताची पहिली पंचवार्षिक योजना कोणत्या वर्षी सुरू करण्यात आली? अर्थात आज़ाद भारत की पहली जो पंचवार्षिक योजना है, 5 इयर्स प्लान, वो किस साल शुरू हुआ? 1956, 1951, 1961, 1962। सही उत्तर है 1951 यानी कि 1951, अर्थात ऑप्शन बी करेक्ट है इसका। 200 अंक मिल चुके हैं। एक्चुअली यहाँ पे पॉइंट्स वाला जो कॉलम है ना, ये मेरा लोगो यहाँ पे आ रहा है। अगले वीडियो से मैं इस लोगो को थोड़ा साइड में कर दूंगा तो आपको पॉइंट्स दिखने चालू हो जाएंगे। अभी गुण में 2 लिखा है, मतलब 200 पॉइंट्स है। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्राच्या पठारावर आढळणारा प्रमुख खडक कोणता आहे? ऑप्शन है यहाँ पे बेसॉल्ट, कोळसा, लोखंडा, लोखंडी खनिज या ग्रेनाइट। ऑप्शन इसका बेसॉल्ट है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इसका। इसको हम लॉक करते हैं। कोळसा मतलब कोयला होता है, वो तो नहीं है। तीसरा प्रश्न देखेंगे, मी मराठीच आहे, परंतु आमचे दर्शक हिंदी आहेत, त्यांना पण समजायला पाहिजे म्हणून मी मरा-, हिंदीत बोलतोय। अकराव्या पंचवार्षिक योजनेअंतर्गत 27 निरीक्षण करण्यायोग्य लक्ष्य किती मुख्य श्रेणींमध्ये विभागली गेली? अ, ऑप्शन है 3 गट, 4 गट, 5 गट, 6 गट। इसका उत्तर 6 गट होगा। 6 ग्रुप में बांटी गई थी, वो 6 ग्रुप की श्रेणियों में ये बांटी गई थी करके 6 सही होगा, ऑप्शन डी करेक्ट आ जाएगा इसका। कर्नाळा पक्षी अभयारण्य कोठे आहे? कर्नाळा पक्षी अभयारण्य बहुत ही फेमस बर्ड सेंचुरी है ये। ये कहाँ पे है? रायगढ़ में, औरंगाबाद में, पुणे में या नासिक में? इसका सही उत्तर है रायगढ़ में। कर्नाळा बर्ड सेंचुरी जो हो, जो है वो, अ, रायगढ़ में है, कर्नाळा पक्षी अभयारण्य। स-, छठा सवाल है, पुण्यातील भिडेवाड्यात मुलींची पहिली शाळा कोणी सुरू केली? ये तो बहुत ही सरल सवाल है वैसे। ज्योतिबा फुले, गोपाळ हरी देशमुख, जगन्नाथ शंकर सेठ, गोपाळ गणेश आगरकर। दोस्तों पुणे के भिड़ेवाड़ा में लड़कियों के लिए पहली जो स्कूल शुरू की थी वो महात्मा ज्योतिबा फुले, अ, ने शुरू की थी। और उनकी जो वाइफ है, अ, सावित्रीबाई फुले, उन्होंने वहाँ पे मतलब पहले तो ज्योतिबा फुले जी ने उनको शिक्षा दी थी और उन्होंने फिर बाकी महिलाओं को, बच्चियों को शिक्षा दी। अगला सवाल है, ये सातवां सवाल है, मराठी भाषेतील पहिले साप्ताहिक वृत्तपत्र कोणते? मराठी लैंग्वेज का पहला वीकली न्यूज़पेपर पूछा हुआ है यहाँ पे। दिग्दर्शन, दर्पण, केसरी या सुधारक? इसका सही उत्तर है दर्पण। केसरी काफ़ी लोगों को लगेगा यहाँ पर, अ, केसरी नहीं बल्कि दर्पण है, और दर्पण का असली मीनिंग होता है आरसा यानी आईना। अगला सवाल है, भारतामध्ये किती केंद्रशासित प्रदेश आहेत? बिल्कुल ये लेटेस्ट वाला पूछ रहा होगा, तो, अ, ऑप्शन है 3, 5, 7 और 8। 3 और 5 का तो कोई सेंस ही नहीं बचता, अगर यहाँ 9 ऑप्शन रहता तो थोड़ा बहुत कंफ्यूज होने के लायक था, बट इसका सही उत्तर 8 है दोस्तों। अ, इसके बारे में मैं पूरी क्विज खत्म होने के बाद आपको बताऊंगा। इसके बारे में हम एक सवाल जरूर देखते हैं, उस पर थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं, तो क्विज खत्म होने के बाद इस पर चर्चा करेंगे। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, दूसरी पंचवार्षिक योजना कोणत्या मॉडेलवर आधारित होती? अ, सेकेंड पंचवार्षिक योजना मेरे ख्याल से हेरोल्ड डोमर नहीं है, सुखमय चक्रवर्ती भी नहीं है, महालनोबिस गाडगिल, महालनोबिस होना चाहिए मेरे हिसाब से ये। I am 99 means बहुत ही ज़्यादा मैं हूँ, हाँ बहुत ही ज़्यादा कन, मतलब कंफर्म तो था वैसे महालनोबिस। और अंतिम प्रश्न है आज की क्विज का, 2012 मध्ये बालकांचे लैंगिक गुन्ह्यांपासून संरक्षण करण्यासाठी कोणता कायदा लागू करण्यात आला? अ, मतलब जो चाइल्ड्स, जो है, बच्चे जो है उन पर जो भी लैंगिक अत्याचार होते हैं, लैंगिक गुन्हे होते हैं, तो उनसे बचाने के लिए एक लॉ है इंडिया में, पेसा, पोक्सो, पॉश और पीओसीएम में से पोक्सो एक्ट। आपने पोक्सो एक्ट, अ, सुने भी होंगे, तो वही है पोक्सो एक्ट, पोक्सो एक्ट।
तो दोस्तों ये पूरा कंप्लीट हो गया। ये लिखा भी है मराठी में, प्रश्नोत्तरी पूर्ण केल्याबद्दल धन्यवाद, कृपया पुढे जाण्यासाठी पुढच्या बटनावर क्लिक करा। और ये जो क्विज है दोस्तों ये 24x7 quiz है। ये खेलकर हम अपना मतलब डेली खेलकर हम, अ, एक्स्ट्रा पॉइंट्स कमा सकते हैं। या पुढे जा पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे वही स्क्रीन आ चुकी है। ये डेली क्विज है, 24x7 quiz, मतलब सोमवार से शनिवार ही नहीं बल्कि हर दिन रहेगी, सोमवार से रविवार तक। और मैंने एक चीज़ कहा था कि मैं मतलब केंद्र शासित प्रदेश वाला जो क्वेश्चन था उस पर मैं चर्चा करूँगा करके, आ, मेरे ख्याल से जो आठवां सवाल था तो उसके बारे में मैं जानकारी बता दूं। दोस्तों तेलंगाना स्टेट बनने के पहले भारत में कुल राज्य थे अट्ठाईस, मेरे ख्याल से 28 और 7 35, हाँ 28 स्टेट थे और 7 केंद्र शासित प्रदेश थे। उसके बाद में जब तेलंगाना स्टेट नया बन गया तो राज्यों की संख्या हो गई 29 और केंद्र शासित प्रदेश हो गए जो थे वो तो 7 ही थे, तो 29 और 7 हो गए थे 36। उसके बाद में क्या हुआ तो आपको पता होगा, उसके बाद केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर जो स्टेट था, जम्मू कश्मीर का स्टेट का दर्जा निकाल लिया था, तो केंद्र शासित और उसको केंद्र शासित प्रदेश में डाल दिया था। तो 29 7 जो था उसका वो हो गया फिर से 28 8, यानी 36 के 36 ही रह गए, 28 स्टेट फिर से, और जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश होने की वजह से वो हो गया 8, 28 8 36। पर उसी के साथ लेह जो है, लेह को भी केंद्र शासित प्रदेश, लेह नहीं लद्दाख, लद्दाख को भी केंद्र शासित प्रदेश बनाया था उसी दिन, तो वो हो गया 28 9, 28 9 बोले तो 28 स्टेट 9 केंद्र शासित प्रदेश, टोटल हो गए थे 37। पर बाद में फिर इनमें जो दमन एंड दीव और दादरा एंड नगर हवेली जो अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेश है उस वो बाद में मर्ज हो गए, और जब मर्ज हो गए तो केंद्र शासित प्रदेश 9 से फिर से 8 बन गए, और स्टेट तो अभी 28 ही है। तो अभी जो, अ, अभी जो क्या बोल सकते हैं लाइव स्टेटस है वो है 28 स्टेट्स और 8 केंद्र शासित प्रदेश। तो इस तरीके से 36 फिर से है। तो ये कुल पिक्चर है केंद्र शासित प्रदेश और स्टेट्स की। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होंगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दीजिए, वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं। और अगर आप RDH Sir चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को अभी तुरंत अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए, क्योंकि रात के 9 बजे हम जब टीवी पर गेम शुरू रहेगा उसी वक्त प्ले अलोंग जो है वो प्ले अलोंग भी हम खेलेंगे। तो यहाँ प्ले अलोंग पर जो रात का गेम चालू होता है ये रात 9 बजे, तो इसके भी सभी प्रश्नों के सही उत्तर आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। दोस्तों आज की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हम जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।